Hello everyone, this is Shalini Mishra, UGC NET qualified and assistant professor. हम लोग इस लेसन में बात कर रहे हैं, बल्कि इस कोर्स में, ठीक है, आ, जो हमारे प्रीवियस ईयर एग्जाम के QUESTION PAPER हैं उनके बारे में। तो यहाँ इस लेसन में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं जुलाई 2018 के QUESTION PAPER को। क्वेश्चन बाय क्वेश्चन हम लोग चलेंगे, एक एक क्वेश्चन को डीपली डिस्कस करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे और जैसे कि सारी चीज़ें क्लियर हो जाए। देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो एग्ज़ाम हम देने जा रहे हैं तो उसका ट्रेंड पता होना चाहिए, कैसे क्वेश्चन आते हैं, क्या नेचर है क्वेश्चन का, कहाँ से उठते हैं, कौन-कौन टॉपिक इंपॉर्टेंट है हमारे लिए ज़्यादा फोकस करने के लिए, ये सारा कुछ आपको क्लियर हो जाता है अगर आप पिछले QUESTION PAPER उठाएं तो, ठीक है। और ये एक स्ट्रेटजी है, इसमें होता क्या है, क्लियर हो जाती हैं चीज़ें सारी कि आपको कैसे पढ़ना है। नहीं तो आप सब पढ़ने के चक्कर में पड़ जाते हैं और उसके बाद में फिर सब एकदम से सब संभव नहीं हो पाता है। दूसरी चीज़, मैंने बार-बार ये चीज़ कही है कि बेसिक कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए। बेसिक कॉन्सेप्ट से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, तो उस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, वो चीज़ एकदम आपकी क्लियर हो, ठीक है। और होता क्या है कि जो चीज़ें हमको इजी लगती हैं वो हम छोड़ देते हैं कि अरे ये तो बहुत ही आसान है, ये तो कोई दिक्कत ही नहीं है पढ़ने में, लेकिन वहीं पे फिर फंस जाते हैं हम एग्ज़ाम हॉल में। वही इजी चीज़ एग्ज़ाम में, एग्ज़ाम हॉल में एकदम QUESTION PAPER सामने आते ही कंफ्यूजिंग हो जाती है कि इसमें क्या होगा, क्लियर नहीं है तो। तो सारी चीज़ क्लियर करते चलिए, कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर होना चाहिए। समुदाय क्या है, समिति क्या है, संस्था क्या है, ये देखने में तो बहुत इजी लगता है लेकिन पढ़ने में, समझने में एकदम स्पष्ट होना चाहिए, ठीक है। तो कहीं भी कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। I want to say this. चलिए देखते हैं यहाँ पे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन है, एक सामाजिक प्रतिवेश में यदि लोग अध-, अभिग्रहण करते हैं, अज्यूम करते हैं कि उनकी स्वयं की संस्कृति, समूह और व्यवहार दूसरों की तुलना में अधिक श्रेष्ठ है, तो उसे किस रूप में जाना जाता है? In a social setting, if people assume that their own culture, group and behavior are superior to those of other there, it is known as, क्या जानते हैं, किसके नाम से जानते हैं? तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन है 1 नृजाति केंद्रवाद, ऑप्शन 2 अज्ञात केंद्रिकतावाद, ऑप्शन 3 है स्वकेंद्रिकतावाद और ऑप्शन 4 है राष्ट्रीयता। यहाँ पे हम, जो हमारा आंसर होगा वो है ऑप्शन 1 नृजाति केंद्रवाद।
एक सामाजिक परिवेश में, प्रतिवेश में यदि लोग ये एज्यूम करें कि उनकी स्वयं की जो संस्कृति है, निश्चित समूह और व्यवहार दूसरों की तुलना में अधिक श्रेष्ठ है, तो उसे नृजाति केंद्रिकतावाद के रूप में जाना जाता है। नृजाति केंद्रिकतावाद की अवधारणा समनर ने अपने समूह की अवधारणा में अंतः समूह की विशेषता को व्यक्त करने के लिए किया है। नृजाति केंद्रिकतावाद की अवधारणा के जनक समनर ही माने जाते हैं। क्लियर? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। विश्वासों और मूल्यों का वह समुच्चय या सेट क्या कहलाता है जो समाज की प्रभावी संस्कृति को अस्वीकृत करे और एक वैकल्पिक को विहित करे? A set of beliefs and values that radically reject the society's dominant culture and prescribe an alternative one is called. किस, क्या जानते हैं, किस नाम से जानते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन वन है उपसंस्कृति, सब कल्चर, ऑप्शन टू है जड़ संस्कृति, एडोकल्चर, ऑप्शन थ्री है प्रतिसंस्कृति, counter culture, and option four है सांस्कृतिक समष्टि। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर होगा वो है ऑप्शन थ्री, प्रतिसंस्कृति यानी काउंटर कल्चर। विश्वासों और मूल्यों का वह सेट, समुच्चय प्रतिसंस्कृति कहलाता है जो समाज की प्रभावी संस्कृति को अस्वीकृत करे और एक वैकल्पिक व्यवस्था को विहित करे। अब कैसे समझेंगे इसको? जैसे युवा वर्ग है, बहुत समाजों में ये देखने को मिलता है, युवा वर्ग है जो संस्कृति हमारी चल रही है, जो चलती चली आ रही है, जो जिसमें हम रह रहे हैं, जिसको हम अपना के चल रहे हैं, उसको रिजेक्ट कर दे, नहीं समझ में आ रहा है, नहीं पसंद आ रही वो संस्कृति, ठीक है, या फिर उससे हम उससे ये जो वर्ग है, युवा वर्ग, ये नहीं साथ चल पा रहा है, ठीक है, नहीं पसंद कर रहा है, या फिर उसके विरोध में जाना चाहता है, या विरोध विरोधी चीज़ें करने लगता है। जो संस्कृति है, जो मूल्य हैं, जो विश्वास हैं, जो परंपराएं हैं, उनके एकदम विरोधी करने लगता है कार्य।
तो यहाँ पे ही प्रतिसंस्कृति की अवधारणा सामने आती है। मतलब जो संस्कृति है उसको रिजेक्ट करके अपनी खुद की एक कार्यप्रणाली, अपने खुद के विश्वास, खुद की परंपरा निर्मित करने की कोशिश करना। तो प्रतिसंस्कृति की अवधारणा मिल्टन ईगर ने प्रस्तुत की है। उन्होंने हिप्पी संस्कृति, हिप्पी कल्चर, अपराधी बालकों की संस्कृति, समलैंगिक विवाह आदि को प्रतिसंस्कृति का उदाहरण माना है। हिप्पी कल्चर भी वैसा ही है। अपराधी बालकों की संस्कृति, ये भी कुछ मूल्य परंपराओं से अलग हटके ही कार्य करते हैं, है ना। अपराध करना भी एक विरोधी कार्य है, अच्छे कार्य करना एक संस्कृति का हमारे मूल्य मूल्य है और उसके विरोध में चले गए तो अपराधी प्रवृत्ति हो गई। समलैंगिक विवाह, ये भी खूब तेजी से उभर के सामने आ रहा है हमारे सामने, हमारे समाज में। तो ये सब क्या है? ये सब प्रतिसंस्कृति के उदाहरण हैं, ठीक है। तो मिल्टन ईगर ने ये प्रतिसंस्कृति की अवधारणा को प्रस्तुत किया है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। एक व्यक्ति एक विद्यालय शिक्षक है, वह उप प्राचार्य है, स्थानीय क्लब का सदस्य है और ग्राम पंचायत का अध्यक्ष है। ये सभी स्थितियां मिलकर उसकी किस परिस्थिति का निर्माण करती हैं? ऑप्शन वन है परिस्थिति status, option B, option two है परिस्थिति समुच्चय स्टेटस सेट, ऑप्शन थ्री है बहुल परिस्थितियां multiple status and option four है परिस्थिति अनुक्रम यानी कि स्टेटस सीक्वेंस। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर होगा वो है ऑप्शन थ्री बहुल परिस्थितियां, मल्टीपल स्टेटस। एक व्यक्ति जो कि विद्यालय शिक्षक है, जो उपप्राचार्य है, स्थानीय क्लब का सदस्य है और ग्राम पंचायत का अध्यक्ष है, ये सभी स्थितियां मिलकर उसकी बहुल परिस्थितियों का निर्माण करती हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति का समाज में निश्चित रूप से एक अपना पद होता है। या पद या स्थान किसी को विरासत में मिलता है तो किसी को अपनी मेहनत या योग्यता की बदौलत प्राप्त होता है। जैसे प्रत्येक प्राणी इस धरती पर अपने लिए कुछ न कुछ स्थान बनाता है, वैसे ही व्यक्ति भी सामाजिक धरातल पर यानी समाज में स्वाभाविक रूप से कुछ न कुछ जगह घेरता है, जिसे समाजशास्त्री भाषा में सोशल पोजीशन कहा जाता है। जॉनसन के अनुसार सामाजिक पद यानी सोशल पोजीशन के दो तत्व होते हैं, एक होता है राइट यानी अधिकार और दूसरा होता है ऑब्लिगेशन यानी बाध्यता।
तो दूसरे शब्दों में, दूसरे शब्दों में सामाजिक पद व्यक्तियों के अधिकारों और बाध्यताओं का एक जटिल समग्र है। यदि समाज व्यक्ति को कोई पद देता है तो उस पद के मुताबिक उस व्यक्ति को कुछ अधिकार और कर्तव्य भी देता है। तो समाजशास्त्रीय भाषा में अधिकार को स्थिति या हैसियत या स्टेटस और बाध्यता को भूमिका या फर्ज कहा जाता है। जॉनसन ने इस संबंध में स्पष्ट ढंग से लिखा है, thus every social position is a status role. ठीक है, तो ये तो हो गई बात जॉनसन की। और यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ जो राल्फ लिंटन है वो बात करते हैं परिस्थिति, परिस्थितियों की, भूमिकाओं की। तो इन्होंने मल्टीपल स्टेटस की जो अवधारणा है इसको दिया है। प्रतिपादक राल्फ लिंटन है बहुल परिस्थिति की अवधारणा के। उनके अनुसार व्यक्ति एक साथ कई परिस्थितियां धारण किए होता है। उन परिस्थितियों का सम्मिलित रूप ही बहुल परिस्थिति कहलाता है। जैसे एक व्यक्ति द्वारा डॉक्टर, पिता, पुत्र, बॉस, भाई आदि के रूप में परिस्थितियां धारण करता है। और लिंटन यहाँ पे इसे गुच्छेदार परिस्थिति भी कहते हैं। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। भूमिका द्वंद्व के संरचनात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? Who has given a structural theory of role conflict. भूमिका द्वंद्व, यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं। ऑप्शन वन है A R Radcliffe Brown, option two है आर के मर्टन, ऑप्शन थ्री है Talcott Parsons and option four है जी पी मोटा। ऑप्शन टू हमारा आंसर होगा आर के मर्टन। भूमिका द्वंद्व के संरचनात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन आर के मर्टन ने किया है। ठीक है, और आर के मर्टन द्वारा और कौन-कौन से, अ, जो है कार्य किए गए हैं, तो इन्होंने जो कुछ बुक्स लिखी हैं उनके नाम मैं बता दूं। Social theory and social structure इन्होंने लिखी है, द सोशियोलॉजी ऑफ साइंस ये बुक है, और social structure and anomie on social structure and science, the focused interview Merton द्वारा लिखी गई बुक है, कंटेम्प्रेरी सोशल प्रॉब्लम्स, इन सब बुक्स का लेखन किया गया है आर के मर्टन द्वारा। तो ये हो गए आज के क्वेश्चन हमारे इस लेसन में, और भी क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट अपने, अ, लेसन में। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में। Thank you.